Good morning students, आज ग्लास 9 में एक नया आप दियाए, आठ चत्रभुच जिए शुरू करने जाएगे इसके कुछ इंपर्टेंट पोईंच चत्रभुच किसी एक ही संपल में इस्तित चार्च करण रिखाओं, से गीरी बंद आपरिती को चत्रभुच जहते हैं चित्र में A, B, C, B, A चत्रभुच है देखो बच्चों उसको चित्रों के माध्यां से हम जाते हैं, चित्रों के A, B, A, B, C और इस्तित्रों के माध्यां से इसे जो बंद आपरिती बनी है, हो कहते हैं चत्रभुच चत्रभुच A, B, C, D में A, B, B, C, C, D, अडिये चार्भुच आएं देखें, यह होई पहली बुचा A, B, दूसरी बुचा, B, C, तीसरी बुचा, C, D, चौत्रु बुचा, D, A A, B, B, C, C, D, और D, क्या हैं यह चारों पुचा आएं पुचा, B, पुचा, C, और पुचा, D चत्रभुच के सम्मुख शिर्षों A और C, तका B और D को मिना रिक पर A, C और B, D दो विकर्ण प्राफ्टे देखें, देखें, एक A और C, दूसरा, B तर D विकर्ण को मिनाते हैं, तो यह कहनाते हैं, विकर्ण, A, C, और B, D, जा कहना हैं, विकर्ण, ठीक हैं, नेक्स्ट, चक्रभुच के यह अंतर पॉर्ण का योग चार्ण, संपोणियां, 360 होता है, देखें, जब कोण A कमाण रेंगे, तो यह ओगा नभ्य यंश्टा, कोण दी होगा नभ्य यंश्टा, तो यह संपोण, नभ्य यंश्टा कोण को संपोण कहते हैं, शीक हैं, जब नभ्य को, तो चाल और कस करें है, 90, 90, 90 और 90, तो स्टुडेंट क्या होगा थी, सिच्छती हो, कि या इसको चाल संपोर भी होते हैं, किसी चत्रभुच, कास, परिमा, उसकी विपार्णों को यक्ते अभी होता है, चत्रभुच की संभुख हो जाएं, वे तो बजाएं, जिकका कोई अभ की संभुख हो जाएं, थीक, AB की संभुख हो जाएं, CDC और BC की संभुख हो जाएं,AD, थीक, दःते। A, B, C और D ती है वेच्छा, आपने कौन पढ़ा और भुजाय में पढ़ती है आगे सम्मुख भुजा A, B और D A, B और D, C क्या है कि सम्मुख भुजा जाना है तामी की और B, C और A, B से तोर्स पर हो जाना है आप चत्रमुख की क्रमागग दिलाएं क्रमागग का हुजा जो कंडिव नज़के क्रमागग A, B और B, C इसका है A, B आप हो जाओ, A, B के बाद B से लगे से दूसरी जाएं यह रवाए क्रमागग हो जाओ A, B इसके बाद B, C तो B, C से लगे हो जाओ, C, A, C, D, और C, D से लगे हो जाओ, D, A और D, A से लगे हो जाओ जाओ जी यह कहलाते हैं क्रमागग जाएं ना चत्रवज के संभख पॉर्ण चत्रवज की वेदर पॉर्ण जिनके अंतरे क्रेहरी बुझाओं में क्यों पॉज हो जाओ संभिष्ट, तो यह उपर A, C संभख पॉर्ण अबी और D क्या है संभख पॉर्ण यह A, C, संभख मतला हामने कौणे के सामने के कौण कौण A कौण C क्या है? सम्मुक पौण सि, खि 심? सम्मुक पौण बोल सकते? मुझे करे कौण के यग मोबल सकते तु, और उस-के सामने कोन कौण सा होगा? देखो. d के सामनेद्गे रहती है तो b और d हिसो ननी सैम। जाइसे करमावद्ध बूजाएं होती है यह से करमावद्ध कौन होती है तो क्रमावद्ध कौन होगे ए और दी लगे होगे पिर कौन बी पिर कौन C, D, कौन D, और कौन D, यह होगा, चलिए, अगला चत्रबुच आता है, सम्लम चत्रबुच, किसी चत्रबुच की सम्लम बुजाओं का एक लिए परस पर समानतर हो, उस चत्रबुच को सम्लम चत्रबुच का एक होगा, शोलम बुजाओं किसी समम्लम, जिसको समत्रबुच को दो भीसितों, लिक रेद ऴी इमर मुग्या अबू पिल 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 अबी सी और बी हमानता काड़ होता है इसको सीधी रेखा तो समांता-सीडी रेखा तो इसको इस चिन्नेद्वावा दर्शातें, एवी समांता है सीडी तो और ऑवीची सम्हनम चत्रभुज होगा चैरे, समानचे चत्रभूजे एफ पुटनता, यदि किसी चत्रभूज की इस संभू पोजाओ का प्रत्य किसी समान तरो तो उसे समानता चत्रभूज थे टाथो नीचे चत्र में चत्रभूज A-B-C-D नहिं, A-B-7 है C-D के और A-B-7 है B-C-D ये प्यकर 13 वे चे लगसा मस्तें हो अब्या? अब्यकर, घर अ कर लूख औरा ले लेगि A, B, C और B अब A, B जो रेखा समानता रहे 36 रेखा है इसी क्या कोडिक C, B जो है वो भी 36 रेखा है ये बुजब दोना समानता है इसी परकाद B, C रेखा जो है वो इसके समानता सामने रेखा B, A तो A, B समानता है C, D के और B, C समानता है इसके A, D के आपको अब आपको अबने चत्रगुच के बारे में अधिन कराए आपको जितने भी चत्रगाद आपने क्लास में सीखे हैं आप उनको चित्रों को पॉंच-पॉंच पॉंच पॉंच प्रेट्स करेंगी आप रेखा गणी कॉपी में लिखेंगी और याद करेंगी और परिक्षा की पहियारी करेंगी